एक सवाल जो कि मुझे हज़ारों बार पूछा गया है और आगे भी मेरे से हज़ारों बार यही पूछा जाएगा, मैं वापस से आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आपको ऐसा लगता है कि आपका PF Transfer हो गया है लेकिन पेंशन ट्रांसफ़र नहीं हुआ है, तो इस वीडियो को देखते रहिए। मैं इस वीडियो में इस डाउट को क्लियर करने वाला हूँ। पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मेरा नाम सागर है, मैं PF Consultant हूँ। यहाँ जो आपको जानकारी दे रहा हूँ यह हंड्रेड परसेंट प्रैक्टिकल जानकारी है। अगर आपको लगे कि कोई इन्फॉर्मेटिव चैनल हो जो आपके काम की बातें बताए, सब्सक्राइब करके सपोर्ट कर सकते हैं। सब्सक्राइब में आपका एक रुपये नहीं लगेगा, बस यहाँ पे चैनल का सपोर्ट होता है। ठीक है, तो यहाँ समझने की बात क्या है, समझने की बात पहले समझ लो। देखो, जब आप पुरानी कंपनी से नई कंपनी में ट्रांसफ़र कर रहे हो, ठीक है, ट्रांसफ़र करने के अंदर में क्या प्रोसेस होता है, दो कंपोनेंट होते हैं, एक होता है पीएफ, दूसरा होता है पेंशन। आपको ये समझना है कि जो पेंशन वाला चीज़ है ना, वो पेंशन का आप अमाउंट जो देख रहे हो वो सिर्फ नाम मात्र के लिए दिखाया जा रहा है, वहाँ पे अमाउंट एक्चुअल में आपका ट्रांसफ़र नहीं होगा। एक तरह से मान लो कि एक किसी इंश्योरेंस के लिए आप किश्त भर रहे हो, ये एक किश्त की तरह है, पेंशन का अमाउंट बिल्कुल भी रिलेटेड नहीं है। तो जब आप ट्रांसफ़र कर रहे हो, आपका सिर्फ और सिर्फ पीएफ अमाउंट ही ट्रांसफ़र होगा, आपका पेंशन का अमाउंट ट्रांसफ़र नहीं शो होगा। अब ट्रांसफ़र शो नहीं होगा तो भाई जो अमाउंट है उसका क-, होगा क्या, तो उसका ये होगा कि पीएफ ऑफिस अपने रिकॉर्ड में ये लिख लेगा कि भाई साहब ये आदमी 2019 से 2021 तक इस जगह काम करा है और इस जगह काम करने में मान लीजिए कि इसने 24 महीने नौकरी की है। 24 महीने नौकरी करने के हिसाब से जितना आपका पेंशन फाइनल सेटलमेंट में देना बनता है, अगर आपने कभी नौकरी ख़त्म कर दी, पूरे तरह से पैसा निकाल रहे हो, उस टाइम पे अगर आपको पेंशन देनी बनती है तो पीएफ ऑफिस इतना हिसाब लगा लेगा कि देखो इसने जो है ना चार जगह काम किया था, इस चार जगह में से तीन जगह पे इसने इतना इतना महीना काम किया था, मंथ देखे जाते हैं, इतने इतने महीने काम किए थे। साथ में ही जो इसकी लास्ट सैलरी है, लास्ट सैलरी मान लीजिए आप पंद्रह हज़ार रुपये पे आपकी सैलरी है, लास्ट सैलरी देखी गई, आपने यहाँ चौबीस महीने काम किया, आपने यहाँ तीस महीने काम किया, आपने यहाँ बत्तीस महीने काम किया, इस सर्विस के हिसाब से आपकी पेंशन दे दी जाती है। इसलिए दोस्त मेरे, कृपया करके ये समझ लीजिए कि आपका जो पेंशन का अमाउंट है वो वहीं पे रहेगा, वो आपको दिखाने के लिए है बस, वो अमाउंट आपको, अ, एक्चुअल में उतना अमाउंट मिलने वाला नहीं है। पीएफ ऑफिस अपने इंटरनल रिकॉर्ड में ये नोट कर लेता है कि इसने इस जगह इतनी सर्विस की है, उसके हिसाब से आपको जब टेंसी फॉर्म भरोगे तब आपका पेंशन का अमाउंट सेटल कर दिया जाएगा। जो पीएफ का अमाउंट होता है जिसे फॉर्म 19 भर के निकाला जाता है, वो पैसा आपका निश्चित तौर पे जितना दिखा रहा है उतना ही आएगा। तो आशा करूंगा इस बार मैं आपको क्लियर कर पाया हूं कि आपका पेंशन का अमाउंट शो हो रहा है। ये पेंशन का अमाउंट आप नहीं निकाल सकते हैं, तभी निकाल पाएंगे जब आप पूरी तरह से अनएम्प्लॉयड हो जाएं। नाइनटीन टेन सी भरेंगे तभी जाके आपका निकलेगा।
इससे आप एडवांस भी नहीं निकाल सकते हैं और नौकरी करते हुए फाइनल सेटलमेंट भी नहीं कर सकते हैं। ये ऐसे ही दिखता रहेगा, चाहे आप ट्रांसफ़र कर लीजिए, चाहे आप इसमें से पूरा पैसा निकाल लीजिए, पूरा पैसा निकालने के बाद भी ये इसी तरह रिफ्लेक्ट करता रहेगा। तो अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब मात्र एक परसेंट लोग करते हैं, 99% लोग बेवफा होते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि कृपया करके सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।